नासिरुद्दीन महमूद तुर्की शासक था। वह 1246 में दिल्ली सल्तनत का आठवां सुल्तान बना। उसका शासनकाल 1246 ई 1265 ई तक रहा। ये दिल्ली का सुल्तान बनने से पहले बहराइच का राज्यपाल था। मिनहाज उस सिराज किताब के मुताबिक ये दिल्ली का सबसे आदर्श सुल्तान बताया गया है। मिनहाज उस सिराज नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल में उनके दरबारी कवि थे। नासिरुद्दीन महमूद नाम का सुल्तान था। वास्तविक शक्ति तुर्क चालीसा दल के नेता बलबन के हाथों में थी, क्योंकि बलबन ने ही सुल्तान महमूद शाह को गद्दी से हटाकर इसे दिल्ली का सुल्तान बनाया था। बलबन ने अपनी बेटी की शादी नासिरुद्दीन महमूद के साथ किए थे। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि नासिरुद्दीन की हत्या बलबन ने करवाया था, तो वहीं कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सुल्तान की मौत जहर देने से हुई थी। ऐसे में नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु के संबंध में इतिहासकारों का एकमत नहीं है।